भारत और पाकिस्तान की मैच की दिवानुगी ही अलग होती है और जब ये मुकाबला व'll कप में हो तो रोमांच चरम पर पहुँचाता है इस वार के वल्ल कप में 14 अक्टूबर को भारत पाकिस्तान की बीच मुकाबला है ये मैच गुझरात के एहमदबाद में है ऐसे में होटल बुकिंग से लेकर ट्रेन और फ्लाइट की टिकेट की बुकिंग भी काफी पहले से होने लगी है हालात यह हैं कि अब लोगों को मैच वाले दिन के लिए एहमदाबाद जाने के लिए भी टिकेट नहीं मिल रहे है वहीं पाकिस्तान की मैच को देखते हुए इंडियन रेल्वे ने फैंस को बड़ी राहत दी है इंडियन रेल्वे ने 14 अक्टूबर को एहमदाबाद के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है वर्ल्ड कप के दोरान इंडिया पाकिस्तान मैच के लिए मध्यप्रदेश, राजिस्तान और महारास्ट से श्पेशल बंदे भारत ट्रेने एहमदाबाद के नरेंद्र मोधी स्टेडियम में मैच के लिए रवाना होगी ट्रेन टाइमिंग इस स्पेशल ट्रेन को और भी ज्यादा खास बनाती है रेलवे के टॉप अधिकारी के मताविक इसकी शेडियूलिंग इस तरह से की गई है कि मैच शुरू होने से कुछ घंटे पहले फैन्स ट्रेन से एहमदाबाद पहुँचाएंगे और मैच खत्मोने के बाद आसानी से अपने घर लोट सकेंगे वर्ल्ड कप मैच को लेकर इस्पेशल ट्रेनों की जो तैयारी की गई है उसके मताविक फैन्स समय से स्टेडियम पर पहुँच जाएं और फिर मैच के बाद घर आसानी से पहुँच पाएं इसके पीछे भी वड़ी वजह है दरसल एहमदाबाद ने मैच के दिन के आसपास काफी महंगे होटल के किराय को देखते हुए ऐसा किया गया है इससे पहले जब बुकिंग के लिए इस मुकाबले के टिकेट खुले तो तुरन बिग गए कई लोग तो इस मुकाबले का टिकेट ब्लैक तक में खरीद रहे है मैं हूँ प्रियंका ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहे टीबी नाइन भारत वर्ष का डिजिटल प्लैटफर्म